नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पाम का एनालिसिस करेंगे। इनका भी ये प्रश्न है कि इनको कुछ बड़ा करना है और इनसे बड़ा कब होगा, तो वो जो ध्यान जाता है वो एक है, ये रेखा जो बन रही है इससे एक ग्रेटर ट्रायंगल निर्माण हो रहा है। इसके कारण ये जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी इनके पास अच्छा खासा धन आते जाएगा। और ये जो विचार आता है वो ये जिसके भी हाथ में चाहे शुक्र वलय हो या अर्ध शुक्र वलय हो, उसको पैसे की भूख ज़्यादा रहती है। पर इनकी फेट लाइन वैसी नहीं है कि इनको सपोर्ट मिले लोगों का, इनको दुनिया अपने खुद के लेवल पे ही बनानी पड़ेगी। पर ये ग्रेटर ट्रायंगल देखकर लगता है इनको सपोर्ट मिलेगा और ये बढ़िया आगे जीवन में बढ़ेंगे। अब चलते रेगुलर palm analysis की ओर। ये पाम कंप्लीट रेक्टेंगल के साथ साथ एक चौड़ाई लिए हुई भी है। तो इस तरह का पाम व्यक्ति बोलकर भी अपना अच्छा खासा कार्य करता है और मेहनती भी होता है। और इनका अंगूठा देखिए कितना स्ट्रांग है, स्ट्रांग व्यक्तित्व होता है और यहाँ से काफ़ी मोटापा है अंगूठे का, तो अपने हितों की रक्षा करने वाले भी होते हैं। और यहाँ पर देखें तो ये उंगली अच्छी खासी बैंड हो रही है और दोनों उंगलियां चिपक के रह रही है। तो बैंड होने के कारण धार्मिक भावना आती है व्यक्ति में और चिपक के रहती है दोनों उंगलियां, तो व्यक्ति अपने संपत्ति का प्रदर्शन करना पसंद नहीं करता। सूर्य की उंगली बड़ी है तो हिम्मत भी अच्छी खासी होगी और इनकी उंगली सूर्य की उंगली के फर्स्ट फैलन तक पहुंच रही है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, पैसे का मैनेजमेंट, अकाउंटेंसी, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट रहता है, लेट गो नहीं करता। अब चलते हैं इनके बुध पर्वत पर। बुध पर्वत अच्छा खासा उभार लिए हुए है, पर बहुत ज़्यादा क्षेत्रफल नहीं है, तो मध्यम सुंदरता होगी, बिजनेस एक्यूमेन अच्छा खासा होगा इनमें, बोली इनकी साफ सुथरी होगी, व्यवस्थित होगी। अब चलते हैं इनके सूर्य पर्वत पर। सूर्य पर्वत पर कोई स्ट्रॉन्ग साइन नहीं है, पर ये जो एक अर्ध शुक्र वलय बन रहा है ये इनको पैसा कमाने के लिए और लालायित करता है और यही पर्वत, यही चीज इनको आकर्षित करेगी और पैसा कमाने की ओर अग्रसर होंगे, अग्र होंगे, यानी आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पर देखिए इनकी सूर्य रेखा भी यहाँ से शुरू हो रही है स्ट्रांगली।
यानी उम्र लगभग 40 के आसपास, अभी इनकी वर्तमान उम्र 40 या ज़्यादा से ज़्यादा 42 तक मैं कंफर्टेबल लाइफ इनके जीवन में आ जाएगी। अभी इनकी उम्र 34 के आसपास है, इनकी कोई स्ट्रांग फेट लाइन नहीं है और ये सूर्य रेखा इनको कंफर्टेबल इनकम देगी। तो इनका जो सपना है कि मैं कंफर्टेबल इनकम कब करूंगा या ज़्यादा इनकम कब करूंगा, तो ये लगभग 42 के आसपास से इनकी उस तरह की स्थिति बनते दिख रही है। जब आपकी फेट लाइन स्ट्रांग नहीं होती तो सूर्य रेखा आपको वो कार्य करवाती है। अब चलते इनके शनि पर्वत पर। शनि पर्वत अच्छा खासा फ्लैट है और यहाँ पर अगर ये स्क्वायर बनता होगा तो इनको पुश्तैनी जमीन जायदाद का फायदा मिलेगा। और शनि पर्वत काफ़ी रोड की तरफ फ्लैट है तो व्यक्ति जरा भी आलसी नहीं रहता, काफ़ी मेहनती रहता। अब चलते इनके गुरु पर्वत की ओर। गुरु पर्वत पर देखें तो एक बढ़िया सी लाइन, एक वलय बन रहा है और एक हॉरिजॉन्टल लाइन इधर, यानी मल्टीपल इनकम के स्रोत इनके जीवन में पैदा होते हैं। और ये जो गुरु वलय बनता है वो व्यक्ति को धीरे धीरे धार्मिक बनाता है और एक समय आता है किसी न किसी मंदिर का ये ट्रस्टी या उस, उस मंदिर को संभालने वाले व्यक्ति बन जाते हैं। यानी धार्मिक भावना बढ़ती है और अकड़ साइंस में भी इनका अच्छा खासा इंटरेस्ट जाता है, जैसे पामिस्ट्री है या फेंसुई है, ज्योतिषा है, उसमें उनका ध्यान जाता है। और ये मल्टीपल इनकम हॉरिजॉन्टल रेखा है, व्यक्ति को मल्टीपल इनकम की ओर इशारा करती है। और गुरु पर्वत भी देखे तो उतना स्ट्रांग नहीं है और इतना दबा हुआ भी नहीं है, थोड़ा सा पार्ट यहाँ पर उभार है तो हो ना हो पारिवारिक समस्या थोड़ी बहुत ज़्यादा तो नहीं पर थोड़ी सी रहती होगी। और इस इनका भी लगभग यही पार्ट है, शुक्र पर्वत ज़्यादा अच्छा है और गुरु पर्वत उतना नहीं है। अगर ये बैलेंस करे तो अच्छा खासा धन की मात्रा में इनके वृद्धि होने के चांसेस है। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है। इस तरह का अंदरूनी मंगल व्यक्ति को शारीरिक क्षमता अच्छी देता है। आम इंसान से इनके पास शारीरिक क्षमता अच्छी खासी रहती है। और यहाँ पर देखें तो बाहरी मंगल तो देखने लायक है। ये जब किसी से मिलते होंगे तो एकदम कंफर्टेबल फील करता होगा सामने वाला, और संकट के समय ये अपने लेवल पर संकट का सामना करते। और यहाँ पर देखें चंद्र पर्वत भी काफ़ी अच्छा है। और एक और खासियत है इस पाम में, इनकी एक लाइन इस तरह से जा रही है, तो हो ना हो कभी ना कभी भविष्य में ये फॉरेन में सेटल होने के भी चांसेस ऐसे लोगों के बढ़ जाते हैं। और इनका चंद्र पर्वत इतना अच्छा है कि हो सकता है इनके उस तरह के आयोजन हो जाए ज़िंदगी में, क्योंकि इनकी जीवन रेखा ही पूरी इस तरह से जा रही है चंद्र पर्वत पर।
और एक रेखा इस तरह से बुध रेखा निकलकर आगे जा रही है और ये एक और रेखा निकल रही है। तो यात्राएं भी ऐसे लोगों को ज़्यादा करनी पड़ती है जिनकी डबल फोक हो, पर इनकी तो जीवन रेखा एक कंप्लीट चंद्र पर्वत पर जा रही है। तो हो ना हो भविष्य में कभी ना कभी ये फॉरेन में सेटल हो सकते हैं। और इतना चंद्र पर्वत व्यक्ति को बहुत अच्छी बुद्धि देता है, रिफाइंड सोच देता है। और यहाँ पर भी देखिए एक स्ट्रॉन्ग ग्रेटर ट्रायंगल बन रहा है, तो ये भी व्यक्ति को सपोर्ट करता है। और इनकी फेट लाइन के द्वारा बनने वाला एक मनी ट्रायंगल भी अच्छा खासा है, तो ये भी इनको धन कमाने में अच्छा खासा सहायक सिद्ध होगा। पर एस इनकी जो फेट लाइन है वो इतनी लाइट है कि इनको सुबह से लेकर शाम तक पैसा कमाने के लिए एनर्जी लगानी पड़ती है, सुबह से शाम तक। अब एक और प्लस पॉइंट बताऊं मैं आपको, ये कितनी सारी शुक्र रेखा है। जब इतनी सारी शुक्र रेखाएं व्यक्ति के जीवन में हो तो लग्जरी अच्छी खासी मिलती है, धन भी व्यक्ति को अच्छा खासा आता है। पर व्यक्ति के साथ होता क्या है, उम्र छोटी होती है और एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है, पर ये इनको हंड्रेड परसेंट ये रेखा इनको अमीर बनाएगी। शुक्र रेखा भी आपको अमीर बनाती है और काफ़ी अच्छा शुक्र पर्वत है और उस पर कोई दोष है नहीं। ये व्यक्ति अच्छी तरह से जीवन जीता है, खुद पर खर्च करता है, अच्छी तरह से रहता है, लग्जरी लाइफ जीता है, ये सारे गुण शुक्र पर्वत देता है। हाँ, पसीना कभी-कभी इनको ज़्यादा होता है। अब चलते इनके हृदय रेखा पर। हृदय रेखा देखे तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर ये भी थोड़ी सी ज़्यादा गुरु पर्वत की ओर जा रही है, तो व्यक्ति थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रखने वाला होता है, आदर्शवादी बन जाता है। ये एक माइनस पॉइंट होता है, उसकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा रहती है इस तरह के हृदय रेखा वाले के। और यहाँ पर देखिए ये मोटी हृदय रेखा है, तो जब इस तरह की हृदय रेखा रहती है तो व्यक्ति अपना जीवन उतना खुल के नहीं जी पाता, कोई ना कोई बोझा उसके सर पे लगा ही रहता है, कोई ना कोई उस तरफ ये इशारा करती है इनकी हृदय रेखा। जब भी आपकी डबल है या मोटी है तो आप अपना जीवन व्यवस्थित नहीं जी पाओगे, किसी और के लिए जीते हो आप, ये आप समझ के चलो। अब चलते बाकी कोई हृदय रेखा में माइनस पॉइंट नहीं है और एक सेवाभावी स्वभाव की ओर भी इशारा जाता है, क्योंकि बहुत सारी लाइनें जब निकलती है तो व्यक्ति को ये अपने सगे संबंधियों को या मित्रों को मदद करेंगे और पैसा वापस आएगा नहीं।
और ये स्क्वायर जो पहले डिस्कशन हुआ है कि नहीं पता नहीं, अगर ये स्क्वायर यहाँ पर बनता है तो ये बड़े लेवल पर मल्टी सिटी का बिजनेस इनके जीवन में हो सकता है। ये अभी कंप्लीट है कि नहीं पता नहीं, अगर ये चारों ओर से कंप्लीट होगा तो ये मल्टी सिटी का बिजनेस इनको जीवन में दे सकता है। अब चलते इनकी माइंड लाइन पर। माइंड लाइन को देखें तो कंप्लीट अंदरूनी मंगल से शुरुआत होकर इस तरह से नीचे जा रही है और एक ये कट है राहु रेखा का, ये इनको काट रहा है, पर माइंड लाइन थोड़ी सी छोटी है तो व्यक्ति एक सर्टन लेवल तक का दबाव सहन करता है, उसके बाद विस्फोटक बनता है। एक ये माइनस पॉइंट होता है। और चंद्र पर्वत पर झुकती है तो व्यक्ति का इमेजिनेशन पावर काफ़ी अच्छा हो जाता है और मंगल क्षेत्र से निकलती है तो व्यक्ति प्लान बहुत बनाता है अपने जीवन में और ज़्यादातर वो प्लान कागज पे रहते या दिमाग में रहते, इम्प्लीमेंट नहीं होते और थोड़ा सा दबाव आ गया तो ये विस्फोटक हो जाते, क्योंकि छोटी माइंड लाइन पर बुद्धि चातुर्य कमी नहीं रहती, अच्छी खासी बुद्धि व्यक्ति में रहती है। अब इनकी जीवन रेखा को देखें, इनकी जीवन रेखा पर एक 28 के आसपास बदलाव है और एक बदलाव आया होगा इनका लगभग 24-25 के आसपास, 24 के आसपास इनके जीवन में एक बदलाव आया होगा और उसके बाद एक बदलाव, ये दोनों बदलाव पॉजिटिव होंगे और यहाँ से फिर एक बदलाव इनके उम्र 40 के आसपास एक और बदलाव आएगा और उसके बाद इनकी जीवन रेखा अच्छी खासी आगे बढ़ती हुई। इस तरह की जीवन रेखा भी व्यक्ति को सफल बनाती है, क्योंकि इस पर कोई राहु रेखा का कोई ज़्यादा वार है ही नहीं, कोई ज़्यादा वार है ही नहीं। हाँ, एक आध दो जगह पर हल्की राहु रेखा है दिख रही है तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और ये ऑफशूट भी लगभग 38 के आसपास एक ऑफशूट है, एक 40 के आसपास ऑफशूट है और यहाँ पर भी एक ऑफशूट है। इस तरह से 3-4 ऑफशूट है। तो इनको स्टेप बाय स्टेप सफलता जीवन में मिलने वाली है। ये जो जंप चार है वो जंप इतना हैवी तो दिख नहीं रहा, पर स्टेप बाय स्टेप इनका भंडार भरते रहेगा, ये बात गारंटी। और ये जीवन रेखा जब चंद्र पर्वत पर चली जाती है तो व्यक्ति फॉरेन सेटलमेंट की ओर इशारा करती है और काफ़ी अच्छी जीवन रेखा है, कोई प्रॉब्लम इस जीवन रेखा पर है ही नहीं। अब चलते इनकी धन रेखा पर। इनकी फेट लाइन देखें तो एकदम हल्की सी चल रही है और यहाँ आकर रुकी, यहाँ से एक और रेखा निकली, ये भी हल्की है। यानी जीवन में 36 में भी कोई ना कोई बदलाव इनके जीवन में आएगा अर्निंग के क्षेत्र में। अभी वर्तमान उम्र इनकी 34 है और एक लाइन ऐसे चली, यहाँ पर चली और ये सूर्य रेखा।
तो इनकम तो इनके पास कंटिन्यू रहेगी, कोई प्रॉब्लम दिख नहीं रहा है, कंटिन्यू इनकम के स्रोत बने रहेंगे क्योंकि शुक्र वलय भी बना हुआ है इनके हाथ में। और यहाँ पर देखिए एक उम्र लगभग 25-26 के आसपास इनको कोई ना कोई आर्थिक कष्ट या नुकसान उठाना पड़ा होगा। एक ये वर्तमान पीरियड में चल रहे, यहाँ पर ही कोई इनको आर्थिक कष्ट हुआ होगा। ये उम्र लगभग 33 के आसपास या साढ़े तैंतीस के आसपास दिख रही है। और यहाँ देखिए थोड़ी सी फेट लाइन धूमिल हो रही है और यहाँ से इनके जीवन में एक नया बदलाव आएगा 36 से, और एक नई जीवन की शुरुआत होगी और इस तरह से इनकी गाड़ी जीवन की आगे बढ़ेगी। पर इनको सुबह से लेकर शाम तक पैसा कमाने के लिए काफ़ी एनर्जी लगानी पड़ेगी। पर इन्होंने जो जो सोचा है वो सब इनके जीवन में होने वाला है और ये जब ऑफशूट मिलेंगे उस समय कोई ना कोई अच्छी चीज़ें इनके जीवन में होगी। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।